हेलो दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं आप सभी। उम्मीद करते हैं कि सभी विद्यार्थी ठीक ही होंगे। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं internal exam 2023 class 11th का history यानी इतिहास का जो viral Papar है, इतना दिन से हम लोग फिजिक्स chemistry का सभी viral Papar तो सेम टू सेम मिल रहा था। आज जो है, अ, history का जो इतिहास है उस वो भी सेम मिलेगा, सेम टू सेम मिलेगा क्वेश्चन। ये जो जब भी history का आपका 11th का पढ़ रहा है, हम पहले ही वीडियो बना दे रहे हैं, आप जाकर उस दिन जाकर बिल्कुल पूरा पूरा छाप दीजिएगा 100% गारंटी के साथ, ठीक है ना। चलिए दोस्तों हम लोग क्वेश्चन देख लेते हैं। 3 घंटा 15 मिनट आपका टाइम रहेगा और pto का क्वेश्चन है, पूर्णांक सौ <coughs> सौ मार्क्स का रहेगा। चलिए जल्दी से हम लोग क्वेश्चन देख लेते हैं, टाइम नहीं लेंगे और डायरेक्ट हम आंसर बता देते हैं। देखिए दिया गया है कि प्रश्न में 1 से 60 तक वस्तुनिष्ठ प्रश्न है और जिसमें से साठ पचास को प्रश्न बनाना है, 60 को प्रश्न है, 50 को बनाना है। हम पूरा पूरा बताएंगे आपको, जो मर्जी वो बनाइएगा आप लोग, ठीक है। चलिए क्वेश्चन यहाँ पर <coughs> आ चुका है। देखिए दिया गया है कि जापान में समुराई किन्हें कहा जाता था, मतलब जो जापान है उसमें समुराई किस किन्हें कहा जाता था, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सैनिकों को समुराई के नाम से हम लोग जानते हैं। चलिए 2 नंबर क्वेश्चन दिया गया है, अ, अमेरिका में जापान पर परमाणु बम किस वर्ष गिराया। अमेरिका ने जापान पर परमाणु बम किस वर्ष गिराया था, तो 2 का राइट आंसर हो जाएगा 1945 ईस्वी। 3 नंबर क्वेश्चन देखिए, चीन में मंचू राजवंश का शासन किस वर्ष समाप्त हुआ, तो 3 का राइट आंसर हो जाएगा 1911 ईस्वी में। चलिए इस तरह से आप लोग लिख लीजिए और जाकर history के दिन आप लोग छाप दीजिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 3 नंबर क्वेश्चन देखिए यहाँ पर दिया गया है कि चीन में मंचू यानी राजवंश का शासन किस वर्ष समाप्त हुआ, तो 3 का राइट आंसर क्या होगा, तो जाएगा 1911। चलिए 4 नंबर क्वेश्चन दिया गया है, चीन गणराज्य की स्थापना किस वर्ष हुई, तो ती-, चीन गणराज्य की स्थापना जो हुई थी वो 1949 ईस्वी में हुआ था। चलिए ऑप्शन सी हो जाएगा। 5 नंबर क्वेश्चन देखिए यहाँ पर दिया गया है कि चीन, चीन में समाजवादी पार्टी की स्थापना किस वर्ष हुई, तो चीन में समाजवादी का पार्टी का स्थापना जो हुआ 1921 ईस्वी, ऑप्शन सी हो जाएगा। चलिए से-, 6 नंबर क्वेश्चन देखिए, अमेरिका फ्रंटियर का अंत कब हुआ था, तो 6 का राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो इसमें थोड़ा डाउट है, अपना देखकर अपना इसका राइट आंसर लगा लीजिएगा। चलिए 7 नंबर क्वेश्चन बताइए सभी बाबू, अ, जल्दी से जितने भी स्टूडेंट जुड़े हैं ना आप लोग कमेंट करते रहिए और आंसर बताते रहिए। चलिए ओ चलो इधर, चलिए 7 नंबर का राइट आंसर बताओ, अमेरिका में दास प्रथा, आ, दास प्रथा कब समाप्त किया था। <coughs> अमेरिका में दास प्रथा पूछे जा रहा है, तो 7 का राइट आंसर क्या होगा, तो ऑप्शन बी हो जाएगा सही जवाब। चलिए अठारह सौ तिरसठ, 8 का राइट आंसर बताओ, कनाडा की खोज किसने, किसके द्वारा की गई थी, तो कनाडा की खोज जो थी वो स्कैंडिनेशियो के द्वारा की गई थी, ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नाइन नंबर क्वेश्चन देखिए, औद्योगिक क्रांति सर्वप्रथम कहाँ हुई थी? तो औद्योगिक क्रांति जो थी सर्वप्रथम कहाँ हुई थी? तो जगह इंग्लैंड में हुई थी, सभी लोग जानते। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दस नंबर का आंसर बताओगे सभी विद्यार्थी। दिया गया कि औद्योगिक क्रांति किस किसकी देन थी? तो औद्योगिक जो क्रांति थी वो किसकी देन थी? ए में दिया गया है कि अभिजात वर्ग की, बुर्जुओं की, सहारा की या फिर वैज्ञानिक की। तो इसका राइट आंसर आप लोगों को बता देना ऑप्शन नंबर ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। दिया गया कि धमन भट्टी का आविष्कार किसने किया था? धमन भट्टी का आविष्कार पूछा जा रहा है तो जाएगा अब्राहम डर्फी ने किया हुआ था, ऑप्शन ए हो जाएगा। बारह नंबर प्रश्न यहाँ पर देखिए दिया गया है कि स्पिनिंग जेनिन का आविष्कार किसने किया था? तो स्पिनिंग जेनिन का आविष्कार पूछा जा रहा है तो बारह का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, जेम्स हारग्रीव्स ने। ये सेम टू सेम यही क्वेश्चन लड़ेगा बाबू, हंड्रेड परसेंट गारंटी है। आप लोग वीडियो को पूरा देखिए और सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिएगा, क्योंकि हर एक चैप्टर का हर एक वीडियो आपको मिल जाएगा, ठीक है। चलिए, इंग्लैंड में चार्टिस्ट आंदोलन किस वर्ष हुआ था? तो इंग्लैंड में चार्टिस्ट आंदोलन जो हुआ था अठारह सौ अड़तीस ईस्वी में, ऑप्शन डी तेरह का। चौदह का देखिए, कोलंबस मूल रूप से किस देश का निवासी था? तो कोलंबस मुख्य रूप से पुर्तगाल का निवासी था। चौदह का ये होगा। पंद्रह का देखिए, हेनरी द नेविगेटर कहाँ का राजा था? तो हेनरी द ग्रेटर जो था पुर्तगाल का राजा था। पंद्रह का ये हो जाएगा। चलो अब सोलह का देख लेते हैं। सोलह का दिया गया है कि अमेरिका की खोज का श्रेय किसे दिया जाता है? <clears throat> तो अमेरिका का खोज का श्रेय जो था वो किसे दिया जाता था? तो कोलंबस को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग सत्रह नंबर क्वेश्चन देखेंगे। देखिए बाबू सेम टू सेम, देखो यहाँ पर history लिखा है ना, सेम टू सेम यही क्वेश्चन आपके एग्जाम में रहेगा। देखिए दिया गया कि स्पेन से अलग होकर पुर्तगाल किस वर्ष स्वतंत्र राज्य बना? तो सत्रह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी बारह सौ उनतालीस में ईस्वी में। चलिए अठारह नंबर क्वेश्चन देखिए कि पुर्तगालियों को अफ्रीका से क्या मिला? तो पुर्तगालियों से अफ्रीका से क्या मिला? तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? तो सोना मिला, ऑप्शन ए हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए दिया गया है कि पुनर्जागरण पहले कहाँ आरंभ हुआ था? तो पुनर्जागरण कहाँ पर आरंभ हुआ था? तो जाएगा इटली से आरंभ हुआ था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिएगा, दिया गया है कि मोनालिसा की पेंटिंग किसने बनाई थी? देखिए एक दो क्वेश्चन गलत हो जाते हैं तो कोई दिक्कत नहीं, हम बहुत जल्दी क्वेश्चन जो है वो सेटअप हो रहा है और आपको लिए बताया जा रहा है। तो बीस का राइट आंसर क्या होगा? तो हो जाएगा option number A Leonardo da Vinci. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दिया गया कि पिस्टा मूर्ति किसने बनाई थी? तो पिस्टा मूर्ति जो था इसका आप लोग देख लीजिएगा, क्योंकि साठ को क्वेश्चन दिया गया है और मैं साठ में साठ बता रहा हूँ और आपको पचास, तो कोई आप लोग बना लो जो मर्जी। चलिए बाईस नंबर क्वेश्चन दिया गया, डिवाइन कॉमेडी नामक पुस्तक के लेखक कौन थे? तो डिवाइन कॉमेडी नामक पुस्तक के जो लेखक थे वो थे दांते, ठीक है ना, ऑप्शन ए हो जाएगा बाईस का। नेक्स्ट क्वेश्चन तेईस नंबर क्वेश्चन देखिए, दिया गया कि कॉपरनिकस कौन थे, तो कॉपरनिकस पूछा जा रहा है तो वो थे एक गोखल शास्त्री थे, एक गोखल शास्त्री। चलिए 23 का ये हो जाएगा। यहाँ पर देखते हैं 24 नंबर क्वेश्चन दिया गया कि धर्म सुधारक का प्रातःकालीन तारा किसे कहा जाता था, कहा जाता है। तो 24 का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा option A John Wycliffe, option A हो जाएगा। 25 नंबर क्वेश्चन देखिए दिया गया है कि फ्लूइड का शाब्दिक अर्थ क्या है, तो फ्लूइड का शाब्दिक अर्थ हो जाएगा जमीन का टुकड़ा, ऑप्शन सी हो जाएगा। ये है सेम टू सेम लड़ेगा बाबू, बार बार मैं बता रहा हूँ आपको, तो आप लोग वीडियो को पूरा देखिए, लाइक जरूर कर दीजिए। चलिए 26 नंबर क्वेश्चन ये कि सामंती व्यवस्था के शिखर पर कौन था, तो सामंती व्यवस्था के शिखर पर था राजा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 27 नंबर क्वेश्चन देखिए नाइट किस <clears throat> नाइट किससे कहा गया, तो नाइट किसे कहा गया, तो नाइट जो है एक प्रकार का घुड़सवार योद्धा को, घुड़सवार योद्धा को नाइट के नाम से जाना गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दिया गया 28 नंबर क्वेश्चन कि रोमन चर्च का प्रधान कौन था, तो रोमन चर्च का प्रधान पूछा जा रहा है तो जाएगा पोप, ऑप्शन ए हो जाएगा पोप। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 39 क्वेश्चन नंबर दिया गया कि तीर्थ किस प्रकार का, प्रकार का कर था, तीर्थ, ठीक है ना, तो बताइए किस प्रकार का कर था, तो था भूमि कर, ऑप्शन ए हो जाएगा 29 का। चलिए 30 का क्या होगा, सामंती व्यवस्था का मुख्य आधार क्या था, तो सामंती व्यवस्था का मुख्य आधार क्या था, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा व्यापार था, ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दिया गया है कि गुलाब की लड़ाइयाँ कहाँ हुई थी, तो गुलाब, गुलाबों की लड़ाइयाँ कहाँ हुई थी, तो इसका सही जवाब हो जाएगा इंग्लैंड में हुई थी। 31 का राइट आंसर बी हो जाएगा। चलिए 32 नंबर क्वेश्चन देखते हैं, दिया गया है कि चंगे, चंगेज खां का मूल नाम था, तो चंगेज खां का मुख्य मूल नाम क्या था, तो था तेमुजिन, तेमुजिन हो जाएगा 32 का बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चीन की महान दीवार का निर्माण किसने कराया था, तो चीन का महान दीवार का निर्माण जो था वो शाहजहां हुआन सी ने कराया हुआ था, ऑप्शन ए हो जाएगा। तो दोस्तों आप लोग कॉपी पर लिखते रहिए जल्दी जल्दी से ताकि दिक्कत ना। चलिए 34 नंबर प्रश्न देखिए दिया गया है कि कुबलाई खान के किस राजवंश की स्थापना की। देखिए इसका जो सब्जेक्टिव क्वेश्चन है ना, जो सब्जेक्टिव क्वेश्चन है वो मैं आपको इसी वीडियो के इसी वीडियो में, तो देखिए जो सब्जेक्टिव क्वेश्चन है इसी वीडियो के लिंक डिस्क्रिप्शन दे दूंगा, वहां से जाकर देख लीजिएगा। WhatsApp group का लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा तो जुड़ जाइएगा, वहां पर आपको दिया जाएगा इसका पीडीएफ। कुलाई खान ने किस राजवंश की स्थापना की थी, तो 34 का क्या होगा, तो सी हो जाएगा, यानी युआन का, ठीक है ना, इसका युआन हो जाएगा। चलिए 35 नंबर क्वेश्चन दिया गया कि मार्को पोलो ने चीन की यात्रा किसके शासनकाल में की थी, तो 35 का सही जवाब हो जाएगा option number D Kublai Khan. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 36 का क्या होगा, तो 36 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हजरत मोहम्मद। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिया कि पहला खलीफा कौन था, कौन थे? तो पहला खलीफा जो थे वो थे अबू अबू कर। चलिए अड़तीस नंबर क्वेश्चन देखिए, अड़तीस नंबर क्वेश्चन दिए इस्लाम धर्म की स्थापना कब हुई? तो इस्लाम धर्म की स्थापना पूछा जा रहा है तो अड़तीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए मक्का में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर देखिए उनतालीस नंबर क्वेश्चन दिया गया कि सह, शाहनामा की रचना किसने की थी? तो शाहनामा की रचना किसने की थी? देखिए थर्ड पेज है, ठीक है ना, और थर्ड पेज में यही क्वेश्चन रहेगा उस दिन, ठीक है ना। तो शाहनामा की रचना किसने की थी? तो उनतालीस का राइट आंसर क्या हो जाएगा बाबू? तो हो जाएगा फिरदौसी ने, फिरदौसी ने की हुई थी। चलिए बहुत अच्छा। नेक्स्ट क्वेश्चन चालीस नंबर देखिए कि मस्जिदों में किसका निर्माण नहीं किया नहीं किया गया? तो मस्जिदों में किसका निर्माण नहीं किया? चालीस का राइट आंसर हो जाएगा डी, यानी कब्रगाह का नहीं निर्माण किया गया था। चलिए इकतालीस नंबर क्वेश्चन देखिए कि राजनी सुल्तान का सम, जो समर्थक कौन था? तो राजनी समर्थक का समर्थक कौन था? इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सुबुक्तगीन हो जाएगा। चलिए बयालीस नंबर क्वेश्चन क्या हो जाएगा? बयालीस का डायरेक्ट आंसर मैं बता देता हूँ, हो जाएगा रोमन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए तैंतालीस, तैंतालीस का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि मुआविया। चलिए चौवालीस नंबर क्वेश्चन देखिए, चौवालीस नंबर पेपाइस पौधा कहाँ पाया जाता है? तो पेपाइस पौधा जो पाया जाता है वो पाया जाता है नील नदी घाटी में। चलिए ऑप्शन ए हो जाएगा चौवालीस का। पैंतालीस देखिए, रोम नदी किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो रोन नदी हो जाएगा टाइबर, टाइबर के किनारे बसा हुआ है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दिया गया है कि रोम में जनतंत्र की स्थापना कब हुई? तो रोम में जनतंत्र की स्थापना जो हुआ था पाँच सौ नौ ईस्वी में हुआ था, ऑप्शन डी हो जाएगा छियालीस का। चलिए सैंतालीस नंबर क्वेश्चन दिया गया है कि रोम का पहला सम्राट कौन था? तो सैंतालीस का राइट आंसर क्या होगा? तो हो जाएगा ऑप्शन बी यानी कि अगस्टस सीजर पर। अड़तालीस नंबर क्वेश्चन देखिए ग्लैडिएटर से <clears throat> किसे कहा जाता है? तो अड़तालीस का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी योद्धा गुलाम पहलवानों को, अड़तालीस का डी हो जाएगा। उनचास का क्या होगा? तो उनचास का बताएंगे ड्रेटस बीस क्या था? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए जैतून का तेल ठे, ठेले का बर्तन। चलिए ठेले का बर्तन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पचास नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सुमेर, ऑप्शन ए हो जाएगा। चलिए हम पचास को आपको बनाना है, मैं पूरा क्वेश्चन बता देता हूँ। चलिए इक्यावन नंबर क्वेश्चन दिया गया है कल किला व किलाकार लिपि का आरंभ कहाँ हुआ था? तो किलाकार लिपि का आरंभ जो था वो हुआ था ईरान में। आप लोग सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं ना लाइक कर रहे हैं ना कुछ कर रहे हैं, तो कर दीजिए ताकि हम लोग को मेहनत लगता है ये सब वीडियो बनाने में। देखिए बयालीस बावन नंबर क्वेश्चन दिया गया जिगुर तक कहाँ कहाँ बनाया गया था? तो बावन का राइट आंसर हो जाएगा मेसोपोटामिया। चलिए ऑप्शन डी में दिया गया इसका सही जवाब। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए तिरपन नंबर क्वेश्चन दिया गया है कि सिकंदर ने आ, सिकंदर ने बे, बेबी बेबीलोन को किसे वर्ष पराजित किया, ठीक है ना। तो इसका कट गया है, छोड़ो। चौवन नंबर क्वेश्चन देखो दिया गया है, दिया गया है कि एस्केमेडिया कहाँ के शासक थे, तो चौवन का राइट आंसर क्या होगा, तो चौवन का बिल्कुल सही सही आप लोग बताओ कि क्या होगा, तो ईरान हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पचपन देखेंगे, दिया गया है कि पचपन का क्या हो जाएगा, तो ऑप्शन सी हो जाएगा तीन। चलिए छप्पन क्या हो, नोआ की कहानी किस धर्मग्रंथ में दी गई है, तो छप्पन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। संतावन का आप लोग बना लीजिएगा। चलिए अंठावन का क्या होगा, जो जो क्वेश्चन हमको मिला वो बता रहा हूँ, गलत नहीं बता रहा हूँ, ठीक है ना। चलिए यूरोप में मानव आवास का परिणाम किस देश में मिला, तो अंठावन का राइट आंसर हो जाएगा रूसी में मिला था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन देखेंगे, यहाँ पर दिया गया है, ठीक है ना, दिया गया है प्रथम अफीम युद्ध किस संधि के द्वारा समाप्त हुआ, तो प्रथम अफीम युद्ध जो था वो किस संधि के बाद समाप्त हुआ था, तो साठ का राइट आंसर हो जाएगा नानकिंग की संधि में, ऑप्शन ए हो जाएगा साठ का। तो दोस्तों खंड ब जो है लघुत्तरीय है, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा वीडियो का बनाकर वीडियो, ठीक है, तो वहाँ से आप लोग देख लीजिएगा। लिंक डिस्क्रिप्शन में ऊपर सब्जेक्टिव लिखा रहेगा और नीचे उसका लिंक, तो उस पर टैप करके देख लीजिएगा, तब का सब्जेक्टिव भी क्लियर हो जाएगा और बिल्कुल आंसर के साथ में। और आप लोग जुड़ जाइए मेरे व्हाट्सएप ग्रुप से, वहाँ से आप लोग डायरेक्ट जो पीडीएफ है वो दे दिया जाएगा ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव दोनों का, तो वहाँ से आप लोग देख लीजिएगा। चलिए मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रखिएगा। इसी प्रकार से हमारे वीडियो चैनल पर हेल्प किया जाता है आप सभी को, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करिएगा। चलिए थैंक यू फॉर वॉचिंग।